Hello friends, welcome on my YouTube channel BIOLOGY VILLAGE. And guys, आज हम डिस्कस करेंगे एक न्यू BROWN ALGAE जिसे हम बोलते हैं ECTOCARPUS. It is very important, important इसलिए गाइस क्योंकि it is simplest one in the PHAEOPHYCEAE. इससे पहले हमने पढ़ा था फ्यूकस जो कि सबसे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स था, और ये अब हम पढ़ रहे हैं सबसे ज़्यादा simplest BROWN ALGAE is ECTOCARPUS. सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है गाइस, जैसे कि BROWN ALGAE के मेंबर जो होते हैं ब्राउन, अ, PHAEOPHYCEAE के मेंबर BROWN ALGAE कहलाते हैं और इन्हें माचो एल्गी भी कहते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट बात कि इस जो आपका <coughs> PHAEOPHYCEAE क्लास है इसमें सबसे बड़े जो एल्गी ग्रुप में सबसे बड़े जो लार्जेस्ट एल्गा होता है केल्प, लेमिनेरियाज वगैरह, या फिर हम कह सकते हैं जो सबसे लार्जेस्ट एल्गा होता है माइक्रोसिस्टस, <coughs> माइक्रोसिस्टस पायरीफेरा, वो भी इसी को बिलोंग करता है। बट अब यहाँ पे हम पढ़ रहे हैं सबसे इंपॉर्टेंट कि ये जो एल्गी है गाइस ये माइक्रोस्कोपिक है और सबसे सिंपलेस्ट, सबसे प्रिमिटिव मेंबर्स है। बट होता मल्टीसेलुलर लाइक दी फ्यूकस वगैरह है, दूसरे एल्गी की तरह ब्रांच भी होता है और FILAMENTOUS BROWN ALGAE है। Guys it is picture of ECTOCARPUS in natural view and then it under microscopic view. And, uh, इसके बारे में हम जो बात करेंगे guys 20 very important multiple choice question के थ्रू हम जब बात करेंगे, समझने की कोशिश करेंगे कि ECTOCARPUS की क्या क्वालिटीज होती हैं। एंड then इसके बाद हम इसका थ्योरी का लेक्चर, बहुत सारे एमसीक्यू नियर अबाउट 100 एमसीक्यू के हम इस पर बात करेंगे। तो guys it is first set of 20 multiple choice question. तो हम पहला क्वेश्चन इसमें देखते हैं कि in which are the following statement given below the incorrect one regarding the ECTOCARPUS. ECTOCARPUS के बारे में कौन सा स्टेटमेंट सत्य नहीं है, मतलब इनकरेक्ट। पहला पॉइंट कह रहा है कि it is genus of small filamentous multicellular marine brown algae. बिल्कुल सही है, BROWN ALGAE तो 99% 7% जो है भाई वो मरीन होते हैं। ये मल्टीसेलुलर भी आप जैसे देखा कि आपने फिलामेंटस है और स्मॉल भी है, ठीक है। ये बहुत अपने आप में स्मॉल इसलिए माइक्रोस्कोपिक, बाकी सब इसके मेंबर्स मोस्टली माइक्रोस्कोपिक होते हैं, बट इट इज माइक्रोस्कोपिक, ध्यान रखना, very important point. It is present mainly in the rocky source. Rocky source मतलब जिन ओशियन के चट्टान वगैरह होती हैं उससे ही अटैच अपने होल्ड फास्ट के थ्रू अटैच पाया जाता है। Where it grows on abiotic. Abiotic का मतलब जो नॉन लिविंग ऑब्जेक्ट्स होते हैं like the rocks, pebbles and dead cells. इसके अलावा जो बायोटिक जैसे कि कुछ दूसरे एल्गी, ये छोटा है, दूसरे बड़े एल्गी पे अपनी ग्रुप के बड़े एल्गी पे ग्रो कर जाता है, और सी ग्रास दूसरे समुद्र के जो भी वेजिटेशन होते हैं उनके ऊपर ग्रो जाता है as a epiphyte. And, uh, it is found in this, uh, sub littoral to high intertidal pools में भी पाया जाता है। कहने का मतलब ये जो पूरा सेंटेंस है ये इसके हैबिटेट के बारे में बात कर रहा है कि सब लिटोरल का मतलब होता है जो ओशियन के बिल्कुल करीब का एरिया होता है जिसकी डेप्थ ज़्यादा नहीं होती, मतलब थोड़ा सा सॉइल का भी मतलब डेप्थ के बाद सॉइल आना स्टार्ट हो जाए, मतलब बॉटम स्टार्ट हो जाए उसका, उस एरिया को कहते हैं sub littoral to high intertidal pools में ये एल्गी पाया जाता है। थर्ड स्टेटमेंट कह रहा है कि as a fouling organism it also colonize artificial substrate. सबसे पॉइंट समझने का है fouling organ. Fouling organism are those organism Which exist in the water and attach to the surface of a object या it is a material जो कि पानी में डूबा हुआ है, उसकी बॉटम से ये अटैच होते हैं और कंटिन्यूस डिपोजिशन के बाद एक थिक लेयर का फॉर्मेशन करते हैं और ये क्रिएट, ये थिक लेयर जो होती है उस पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट के लिए प्रॉब्लम क्रिएट करती है एंड आफ्टर दैट उससे एक बैड स्मेल का फॉर्मेशन या बैड स्मेल आना स्टार्ट हो जाती है। तो ऐसे एनिमल को हम कहते हैं फॉलिंग ऑर्गेनिज्म। इसमें मेनली आपके जो गाइस ग्रीन एल्गी आते हैं, BROWN ALGAE आते हैं जैसे कि हम स्टडी कर रहे हैं, और आपका डायटम्स भी आते हैं। इसके अलावा कुछ एनिमल्स जो होते हैं वो भी इसमें आते हैं, जू प्लैंक्टन्स। बट यहाँ पे हमारा जो BROWN ALGAE जिसकी हम बात कर रहे हैं, ECTOCARPUS algae among the algae के बीच में ग्राउंड BROWN ALGAE, डायटम्स और आपका ग्रीन एल्गी, ये इस तरीके के ऑर्गेनिज्म बनाते हैं। तो आपका ECTOCARPUS एक फॉलिंग ऑर्गेनिज्म है जो कि आर्टिफिशियल सबस्ट्रेटा पे कॉलोनी बना के रह सकता है। डी स्टेटमेंट है इट टॉलरेट डेसिकेशन। जैसे आपने देखा था कि फ्यूकस में म्यूसिलेज की लेयर पाई जाती थी, उसके जो ब्रांचेस थे, इससे क्या होता था वो डेसिकेशन या टेम्परेचर इस तरह की एक्टिविटी के लिए पूरी तरीके से प्रोटेक्टेड होता है। ठीक है, इसमें कह रहा है कि जो आपका जिसके बारे में बात कर रहा है ECTOCARPUS, इट टॉलरेट डेसिकेशन। ठीक है, और ये स्टेटमेंट है ऑल ऑफ द एबव के सभी स्टेटमेंट सही है गाइस। पूछ रहा है कि इनकरेक्ट, इनकरेक्ट सब तो नहीं हो सकते क्योंकि पहला सही है, दूसरा भी सही है, तीसरा भी सही है, चौथा जो है कि इट टॉलरेट डेसिकेशन। गाइस ये डेसिकेशन को टॉलरेट नहीं कर पाता है, बस ये ध्यान रखना है। तो ये इसमें कह रहा है कि इट टॉलरेट डेसिकेशन, तो ये स्टेटमेंट गलत है। क्यों? क्योंकि ये बता रहा है कि ECTOCARPUS जो होता है वो सूखा या डेसिकेशन जो होता है उसे टॉलरेट कर लेता है, जबकि सच्चाई क्या है गाइस, ट्रूथनेस क्या है कि ये टॉलरेट नहीं कर पाता है। तो स्टेटमेंट आपका डी जो है वो इनकरेक्ट है, आप ध्यान रखना गाइस, करेक्ट आंसर आपका डी। सेकंड क्वेश्चन काफ़ी अच्छी क्वेश्चन है जो इसकी क्वालिटी के बारे में बात करता है, इसकी जो स्पेसिफिक फीचर्स है उसके बारे में बात करता है। और मुझे लगता है यूनिक फीचर्स है कि थैलस जो है आपका ECTOCARPUS का, जिसमें ये बात बोली गई कि जो थैलस है आप द ECTOCARPUS, हम जब फिलामेंट भी बोल सकते हैं, ट्राइकोम भी बोल सकते हैं गाइस, उसकी क्वालिटी के बारे में बात कर रहा है कि ये हैप्लाइड होता है, डिप्लाइड होता है, both none of the above, triploid sorry none of the above नहीं है। तो आपने देखा होगा कि जो आपका थैलस होता है ECTOCARPUS का, इसके एक ही थैलस में दो टाइप के फिलामेंट हो सकते हैं, वो हैप्लाइड भी हो सकते हैं और वो डिप्लाइड भी हो सकते हैं। तो पॉइंट ये है कि जो करेक्ट आंसर है वो आपका सी, क्योंकि इसके एक ही थैलस जो होता है उसमें फिलामेंट दोनों टाइप के होते हैं, हैप्लाइड भी होते हैं और डिप्लाइड भी होते हैं। करेक्ट आंसर आपका सी। ये देख सकते हैं गाइस, इसमें आप दोनों तरीके के फिलामेंट हैं, ये फिलामेंट हो सकता है कि इसका हैप्लाइड हो और ये वाला आपका टू एक्स का हो। तो ये क्वालिटी ECTOCARPUS में पाई जाती है, इसे DIOICY भी बोलते हैं। अब आगे देखते हैं कुछ थर्ड क्वेश्चन में ECTOCARPUS के बारे में है कि in which of the following statement giving below the correct one is regarding the ECTOCARPUS. सही कौन सा है रिगार्डिंग द ECTOCARPUS, ECTOCARPUS के बारे में सही स्टेटमेंट कौन सा है। पहला है कि it is use to investigate auxin function in morphogenesis across the eukaryotes. देखो बहुत ही अच्छी बात बता रहा है गाइस, वेरी इंपॉर्टेंट। ये क्वेश्चन अपने आप में ये ऑप्शन भी एक सिंगल क्वेश्चन के बारे में पूछा जा सकता है कि यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में जो ऑक्सिन हमारा प्लांट हार्मोन्स होता है जो स्पेशली प्लांट की टिप पे बनता है और सेल के इलांगेशन में हेल्प करता है, सेल की लेंथ को बढ़ाने में मदद करता है, उसका जो इफेक्ट है उसके फंक्शन को स्पेशली कहाँ पे, मार्फोजेनेसिस में। मार्फोजेनेसिस समझते हैं, एक्सटर्नल अपीयरेंस जो होता है मार्फोलॉजी, और जो मार्फोजेनेसिस की होता है ना tissue culture, plant tissue culture में हम बात करते हैं मार्फोजेनेसिस की बात, तो कि सेल का कैसे करके फॉर्मेशन होता है, उनका डिफ्रेंशिएशन कैसे करके होता है, इस चीज़ की स्टडी करने में जो ऑक्सिन का फंक्शन है उसको इन्वेस्टिगेट करने में यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में मार्फोजेनेसिस दैट क्रिएटेड, कि यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म में जो मार्फोसिस होती है उसमें ऑक्सिन का रोल क्या है, इस चीज़ को स्टडी करने के लिए हम फ्यूकस को as a model organism use करते हैं, क्योंकि फ्यूकस सॉरी ECTOCARPUS खुद एक, एक यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म है, तो जैसा प्लांट में होगा वैसा ECTOCARPUS में हो सकता है। तो ये बिल्कुल सही बात है। ऑक्सिन फंक्शन का रोल या ऑक्सिन का रोल मार्फोजेनेसिस यूकैरियोटिक ऑर्गेनिज्म, इसके लिए मॉडल ऑर्गेनिज्म कौन लिया जाता है, ECTOCARPUS. बिल्कुल सही स्टेटमेंट और वेरी इंफॉर्मेटिव। दूसरा पॉइंट है, it is used as a comparative model organism to understand general principles on branching morphogenesis. देखिए घूम के वही पॉइंट है, ब्रांचिंग मार्फोजेनेसिस का मतलब दो जगह पे है, comparative understanding general principles on branching morphogenesis, comparative model के फॉर्म में, ये बात भी बिल्कुल सही है। तीसरा पॉइंट है, it is used to study of the application of genomic and genetic approaches to diverse questions concerning the biology. Very important point guys, ये कह रहा है कि हम ECTOCARPUS को जो जीनोमिक एंड जेनेटिक अप्रोचेस होती हैं that are helpful to give the answer about the diverse question of the biology, ठीक है, that concern to the genomic and genetic approaches से उनकी स्टडी करने के लिए भी हम ECTOCARPUS को as a model organism use करते हैं। ये भी स्टेटमेंट ठीक है गाइस, तो करेक्ट आंसर आपका होता है डी। ये सभी बातें जहाँ जहाँ पे हमने एप्लीकेशन बताया ECTOCARPUS के, वहाँ पे ECTOCARPus as a model organism use किया जाता है गाइस। ए बी सी जो तीन स्टेटमेंट हैं सब ट्रू हैं about the ECTOCARPus application. Question number four में बात करते हैं, in which are the following is brown algae. देखिए दो बार लिख गया गाइस, कोई प्रॉब्लम नहीं है। हमने फिर बताया था आपको कि नंबर का ध्यान रखना भी बहुत ज़रूरी है और इस वाले पार्टिकुलर ग्रुप में बहुत ज़्यादा मतलब क्लास में ध्यान है, क्योंकि हमें दो डिटेल में फैमिली पढ़नी थी, क्लास पढ़ने थे। वो था आपका एक साइनोफाइसी जिसमें ब्लू ग्रीन एल्गी आती थी, तो दूसरा था आपका फ्यूफाइसी जिसमें आपके BROWN ALGAE आते। इनके बारे में डिटेल स्टडी करना थी इनके मेंबर्स के अलावा। तो गाइज इसमें वेरी इंपॉर्टेंट चीज़ कि BROWN ALGAE के जितने ज़्यादा नाम आप ध्यान रखें, जितने हो सके वो अच्छा है। इसमें पूछा गया कौन सा आपका BROWN ALGAE है, तो आपको BROWN ALGAE अभी जैसे हमने बताया था डिक्टियोटा, सार्गेसम, फ्यूकस, ECTOCARPUS, ठीक है, और बहुत सारे नाम बताए थे इससे पहले। अब यहाँ पे फिर से एक बार क्वेश्चन मैंने पूछा है कि इसमें कौन सा BROWN ALGAE है, तो आपको देखा अल्बा के बारे में बता चुके, ग्रीन है, कलरपा भी ग्रीन है, कारा भी कैरोफाइसी का तो बचा कौन सा, केवल स्काइटोसिफोन, ये एक BROWN ALGAE है। करेक्ट आंसर आपका ए, ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में हम बात करते हैं ECTOCARPUS is a cosmopolitan genus, मतलब हर कहीं पाया जाता है, यूबिक्विटस यूनिवर्सल मतलब प्रेजेंस होती है, पूरी दुनिया में पाया जाता है। हर occurring worldwide in temperate and subtropical regions and has been collected on all continent except का। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है गाइस कि पहले तो कह रहा है कि एक कॉस्मोपॉलिटन मतलब नेचर का होता है, हर कहीं पाया जाता है, मतलब हर एक कॉन्टिनेंट में पाया जाता है, और इसकी जो वाइड प्रेजेंस होती है specially temperate and sub tropical regions में देखी गई है। इसके अलावा करें ऐसे हम कलेक्ट कर सकते हैं एवरी कॉन्टिनेंट्स, ठीक है, ऑल कॉन्टिनेंट एक्सेप्ट, एक जगह से नहीं कलेक्ट कर सकते। कौन सा ऐसा कॉन्टिनेंट, यूरोप है, नॉर्थ अमेरिका है, साउथ अमेरिका है, अंटार्कटिका है या एशिया है। तो एशिया देखो हमारा प्यारा भारत कहाँ पे आता है, एशिया जो हमारी कंट्री है, India, Bangladesh, Sri Lanka, Pakistan, Myanmar, Nepal guys है। और नॉर्थ अमेरिका जैसे आपका होता है जिसमें यूएसए आता है, मैक्सिको आता है, कनाडा आता है, और साउथ अमेरिका में ब्राज़ील आता है, पेरू आता है, ये वाला पार्ट हो गया। यूरोप आप समझ सकते हैं, ठीक है। तो आपका ये जो ECTOCARPUS होता है ये नहीं पाया जाता आपका अंटार्कटिका में guys, D option is correct. बाकी Asia, South Africa, North America और आपका यूरोप और अफ्रीका में पाया जाता है, जो कॉन्टिनेंट छोटा अफ्रीका में, केवल अंटार्कटिका को छोड़ के सब में पाया जाता है, अंटार्कटिका में ये नहीं पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर सिक्स में बात करते हैं ECTOCARPUS सबुलेटस, एक स्पीसीज है गाइस, बहुत सारी स्पीसीज हम डिस्कस करेंगे आगे, अभी एक क्वेश्चन हम बताते हैं केवल। सबुलेटस जो है एक स्पीसीज है ECTOCARPUS सबुलेटस, अगर परमानेंटली ये कहाँ पाया जाता है, देखिए इसमें ऑप्शन में कुछ वाटर बॉडीज के डिस्क्रिप्शन है, वाटर के टाइप्स हैं, जैसे ब्रैकिश वाटर क्या होता है, फ्रेश वाटर बॉडी जैसे हमने देखा हो पॉन्ड, तालाब, जो रिवर्स वगैरह होती है फ्रेश वाटर होता है, मरीन वाटर आपका ओशियन वाटर होता है, एक्वेरियम आपका एक आर्टिफिशियल हम अपने हाउस में ला के रख लें एक छोटा सा बॉक्स टाइप का एक्वेरियम। और ECTOCARPUS के बाद है ब्रैकिश वाटर। देखिए ब्रैकिश वाटर क्या होता है ओशियंस में जब रिवर्स आपने देखा होगा गिरती है तो उस पार्टिकुलर प्लेस को हम क्या बोलते हैं, एस्चुरीज बोलते हैं। हिंदी में अगर बोलें तो इसे मुहाना कहा जाता है। तो जो यहाँ की इकोलॉजी होती है वो डिफरेंट होती है, ना तो रिवर की टाइप होती है और ना ही ओशियन की टाइप होती है। इट इज़ कम्प्लीटली डिफरेंट, मतलब एक न्यू BIOLOGY यहाँ की होती है जिसे हम बोलते हैं एस्चुरी, हिंदी में मुहाना बोलते हैं। और यहाँ का जो पानी होता है, जो वाटर होता है, वो समुद्र के पानी से कम खारा होता है, और जो तालाब का पानी है, रिवर का पानी होता है, उससे थोड़ा सा ज़्यादा खारा मतलब अल्कलिनिटी थोड़ी ज़्यादा होती है। और इस पानी को हम क्या बोलते हैं, ब्रैकिश वाटर बोलते हैं। और ECTOCARPUS को हम क्या बोल रहे हैं गाइस, ये बोल रहे हैं कि भाई प्योरली मैरीन वाटर होता है, मतलब समुद्र में ओशियन में पाया जाता है, मगर इसकी जो स्पीसीज है ECTOCARPUS सबुलेटस, ये पाई जाती है ब्रैकिश वाटर में। ब्रैकिश वाटर कौन से पॉइंट होते हैं, जब कोई रिवर समुद्र में गिरती है उस पार्टिकुलर पॉइंट जो ज्वाइंट पॉइंट होता है गिरने की जगह, उसे हम बोलते हैं एस्चुरीज, ठीक है। उस जगह का पानी जो होता है उसे हम बोलते हैं ब्रैकिश वाटर, और ये <coughs> आपका पाया जाता है ब्रैकिश वाटर में। करेक्ट आंसर आपका होता है ए। क्वेश्चन नंबर सेवन में हम बात करते हैं in which are the following is concern correctly about the life cycle of ECTOCARPUS. देखिए हमने अभी थ्योरी का लेक्चर आपको <coughs> पढ़ाया है, उसमें हमने आपको सब कुछ बताया है। अब देखते हैं कि in which are the following is concerned correctly about the life cycle of ECTOCARPUS. मैं आपको बता दूं, दो एल्गी हमने जो पढ़ाए हैं थोड़ा सा टिपिकल है, थोड़ा सा मतलब उसमें थोड़ा सा टिपिकलनेस है एज कंपेयर टू अदर, वरना तो कुछ नहीं है। जैसे कि एक हमने आपको पढ़ाया था उडोगोनियम और दूसरा हम आपको पढ़ा रहे हैं ये ECTOCARPUS. इसमें थोड़ा सा टिपिकलनेस है, थोड़ी सी इनकी जो लाइफ साइकिल है, रिप्रोडक्शन का जो पैटर्न है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है अब देखते हैं कि कौन सी बात सही है। पहला पॉइंट है कि first described by using strain of ECTOCARPUS siliquosus. देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात क्या है कि जो आपकी जो स्पीसीज है, कोई टिपिकल बात नहीं है, बहुत ही सिंपल सी बात है, ध्यान रखने की बात है। बस सिलिक्लोसिस जो इसकी स्पीसीज है ECTOCARPUS की, ECTOCARPUS एक जीनस होता है, इसमें बहुत सारी स्पीसीज आती हैं, 16 स्पीसीज तो इसकी इंडिया में पाई जाती है, 100 टोटल रिपोर्टेड हुई हैं अभी तक। तो जो इसकी टाइप स्पीसीज है, कहने का मतलब जो डिटेल बुक में लिखी है ECTOCARPUS के बारे में, वो as per this species siliquosus, इसे क्या बोला जाता है, टाइप स्पीसीज बोला जाता है। तो इसकी लाइफ साइकिल की जो पहली बार स्टडी करी गई थी वो इसी स्पीसीज में करी गई थी, इसी स्ट्रेन में करी गई जिसका नाम था ECTOCARPUS siliquosus. So it is known as type species of ECTOCARPUS. ये बिल्कुल सही बात है। दूसरा स्टेटमेंट है कि जो लाइफ साइकिल है it consist of an alternation between the haploid male और diploid female gametophyte and diploid sporophyte generation. देखो दो बातें हैं, स्पोरोफाइट में डिप्लाइडनेस होती है और गैमेटोफाइट जो होते हैं वो दोनों टाइप के होते हैं, हैप्लाइड मेल और हैप्लाइड फीमेल गैमेटोफाइट, और डिप्लाइड स्पोरोफाइट के बीच में एक अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होता है। ये बिल्कुल सही बात है, इसमें ऐसा होता है, ठीक है। मतलब गैमेटोफाइट के केस में मेल और फीमेल का कॉन्सेप्ट होता है, जबकि स्पोरोफाइट के केस में केवल डिप्लॉइड का कॉन्सेप्ट होता है, ठीक है। ये बात ऐसा ही इसमें होता है। स्टेटमेंट थर्ड है, it shows haploid and diploid life cycle with dioecy. DIOICY मतलब हैप्लाइड और डिप्लॉइड लाइफ साइकिल होती है, इसमें अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन बहुत ही क्लियर कट होता है। और विद DIOICY का मतलब होता है गाइस, अभी हम पिक्चर आपको दिखाएंगे, जैसे कि एक ही उसमें आपका हैप्लाइड भी है और डिप्लॉयड भी है, मेल भी है और फीमेल रिप्रोडक्टिव आर्गन के जो सेक्स आर्गन होते हैं वो एक ही थैलस में बनते हैं। इस कंडीशन को हम बोलते हैं DIOICY. और इसमें इंपॉर्टेंट बात क्या है कि एक ही एल्गा लाइक that कि एक ही इसका ब्रांच है, उसकी एक ब्रांच पे आपके मेल वाले और दूसरी ब्रांच पे फीमेल वाले, और इसकी पूरी जो प्लाइडी है वो डिफरेंट है और इसकी प्लाइडी डिफरेंस है। ये है डिप्लाइड हो गया और ये हैप्लाइड हो गया। इस कंडीशन को आप देखते हैं तो इसे बोला जाता है DIOICY. इससे पहले आपने देखा था गाइस कि एक एल्गी पे दोनों चीज़ें होती मोनोसियस कंडीशन, एक ही ब्रांच पे दोनों रिप्रोडक्टिव आर्गन के मेल और फीमेल के, मगर इसकी प्लाइडी चेंज नहीं हो रही थी। इसमें क्या जो बात नहीं आई कि इसमें जो ये वाली ब्रांच है इस पर केवल एक आर्गन है, ठीक है, और इसका ये दूसरा जो ब्रांच है इसकी प्लॉइडी भी चेंज है और इस पर जो रिप्रोडक्टिव आर्गन है वो तो चेंज है, प्लॉइडी भी चेंज है। तो इस कंडीशन को बोला जाता है DIOICY. तो इसमें जो लाइफ साइकिल होती है वो haploid diploid diploid life cycle के साथ DIOICY भी पाई जाती है। It is unique feature guys जो ECTOCARPUS में देखने को मिलता है कि एक ही प्लांट के अंदर हैप्लाइड फिलामेंट भी है और डिप्लाइड फिलामेंट भी है। ये इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको बता रहा हूँ। और ये इसी तरीके से इसमें कह रहा है it shows haploid diploid life cycle के साथ DIOECY. Haploid diploid life cycle सभी जगह पे होती है, बहुत सारी एल्गी में आपने देखा होगा सभी में हैप्लाइड गैमेटोफाइट और डिप्लाइड स्पोरोफाइट, बट इसके साथ ये DIOICY वाली कंडीशन ये आपकी unique in case of ECTOCARPUS, ये आपको ध्यान रखना पड़ेगा। जो हमने ये बताया कि गैमेटोफाइट में मेल और फीमेल दोनों होते हैं, जबकि स्पोरोफाइट में केवल प्लाइडी की बात कर रहा है, हैप्लाइड के साथ मेल और फीमेल गैमेटोफाइट, जबकि डिप्लाइड के साथ केवल स्पोरोफाइट। ये पॉइंट आपको बताया था, ये इसी को बोला गया है DIOICY. इसके अलावा it also includes several alternative pathway. कहने का मतलब सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू साइकिल प्रोसीड हो सकती है, मतलब ऑर्गेनिज्म अपने जैसे दूसरे ऑर्गेनिज्म बना सकता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू प्रोसेस कंप्लीट हो सकती है कि ऑर्गेनिज्म सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के थ्रू न्यू ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन अपने जैसे कर सकता है। इनके अलावा कुछ अल्टरनेटिव पाथवे भी हैं कि अगर ना तो एसेक्सुअल हो ना सेक्सुअल हो तो उसके अलावा कौन अल्टरनेटिव पाथवे भी, सेवरल अल्टरनेटिव पाथवे पाथवे पाए जाते हैं to complete the life cycle in ECTOCARPUS. जैसे इसमें पार्थेनोजेनेसिस का भी कॉन्सेप्ट होता है, तो इट इज़ अल्टरनेटिव पाथवे। तो ये बात भी सही है कि इसमें सेक्सुअल एसेक्सुअल मोड के अलावा पार्थेनोजेनेसिस के थ्रू भी न्यू ऑर्गेनिज्म का फॉर्मेशन पॉसिबल है, तो it is alternative. So guys correct answer आपका होता है ई सेवन का करेक्ट आंसर है, ध्यान रखना है, very important and complex point. Question number eight में हम बात करते हैं in which are the following aspect of which ECTOCARPUS act as model organism. कहने का मतलब है कि कौन सी ऐसी क्वालिटी ECTOCARPUS की है जो इसका utilization as a model organism में होने के लिए रिस्पॉन्सिबल है, कि हमारे अंदर ऐसी कौन सी क्वालिटी जिसके थ्रू हम ECTOCARPUS को as a model organism use करते हैं। पहला पॉइंट है, नहीं नहीं गाइस, ये कह रहा है क्वेश्चन में कि किस एस्पेक्ट के लिए, कौन से हमने जो एस्पेक्ट बताया उनके लिए ECTOCARPUS को as a model organism use किया जाता है। दूसरा क्वेश्चन है, इससे पहले भी हमने बताया था, developmental biology and evolution, biophysics and astrobiology, cytology and genetics, bioinformatics and pathology का। तो आप क्लियर हो गया होगा एवोल्यूशन के बारे में, मार्फोजेनेसिस के बारे में जो स्टडी होती है वो डेवलपमेंटल BIOLOGY होती है, मार्फोजेनेसिस और एवोल्यूशन के बारे में भी ये बताता है। क्योंकि इन एवोल्यूशन के बारे में से एविडेंस ये मिलते हैं क्योंकि ये PHAEOPHYCEAE ग्रुप का सबसे प्रिमिटिव एल्गी है, तो इस और ये मल्टीसेलुलर भी है, तो इससे एवोल्यूशन के एविडेंस भी मिलते हैं। और BROWN ALGAE की जो एंसेस्ट्री होती है वो सभी ना तो प्लांट से मिलती है, ना रेड एल्गी से मिलती है, ना ग्रीन एल्गी मिलती है। कंप्लीटली डिफरेंट एंसेस्ट्री वाले जो एल्गी हैं गाइस वो आपके BROWN ALGAE हैं। It is very important point आपको बता रहा हूँ कि BROWN ALGAE से एंसेस्टर जो रिलेशनशिप हैं वो किसी से मैच नहीं करते, ना तो ग्रीन एल्गी से मिलते हैं, ना रेड एल्गी से और ना ही ग्रीन प्लांट से मिलते हैं। तो करेक्ट आंसर आपका यहाँ पे होता है ए। क्वेश्चन नंबर नाइन में हम बात करते हैं which brown algae use as model organism for study of the application of genomic and genetic approaches to diverse question concerning the biology. Already question हमने सिंगली एक ऑप्शन में पूछ रखा है कि कह रहा है विच BROWN ALGAE, कौन सा BROWN ALGAE जो होता है वो as a model organism use किया जाता है for study of the application of genomic and genetic approaches to diverse questions concerning the biology. मतलब BIOLOGY में आने वाले बहुत सारे क्वेश्चन का जीनोमिक और जेनेटिक अप्रोचेज के थ्रू जो आंसर देने के लिए जो मॉडल ऑर्गेनिज्म यूज किया जाता है वो ECTOCARPUS होता है गाइस। करेक्ट आंसर आपका होता है डी। क्वेश्चन नंबर टेन में हम बात करते हैं ECTOCARPUS has been used to study of the. देखिए बहुत सारे क्वेश्चन इसके बारे में हैं, मॉडल ऑर्गेनिज्म के बारे में। ECTOCARPUS has been used to the study of sexual reproduction in the brown algae only, molecular basis of development in brown algae, environmental interaction of the brown algae, none of the above. देखिए कौन से एस्पेक्ट पे, जितने तीन जो पॉइंट इसमें बताए हैं कि किस इनमें से किस चीज़ के लिए, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के लिए या फिर मॉलिक्यूलर बेसिस ऑफ डेवलपमेंट को समझाने के लिए या environmental interaction of brown algae की BROWN ALGAE कैसे करके एनवायरनमेंट से इंटरेक्ट करती है, इस चीज़ को स्टडी करने के लिए ECTOCARPUS को मॉडल ऑर्गेनिज्म यूज़ किया जाता है। तो गाइस जो करेक्ट आंसर है आपका वो है बी।
कहने का मतलब है जो मॉलिक्यूलर बेसिस है कि डेवलपमेंट कैसे करके होता है, ग्रोथ कैसे। देखो डेवलपमेंट का मतलब सिंपल एक पॉइंट मैंने शुरू में बताया था, मार्फोजेनेसिस। मार्फोजेनेसिस का मतलब हुआ डिवीजन, डिवीजन के बाद सेल का बनना और सेल के बाद उनका अपने फंक्शन के बिहाफ पे अलग अलग हो जाना, जिसे बोलते हैं डिफ्रेंशिएशन। तो इसी इट इज़ ए डेवलपमेंटल। तो इसका मॉलिक्यूलर बेसिस क्या होता है कि किस तरीके से इनका डिफ्रेंशिएशन मतलब जेनेटिकली कंट्रोल होते हैं, कौन सी सेल कौन सा काम करेगी, it is genetical control, that is means molecular base. ठीक है, आप समझ सकते हैं। और इसे स्टडी करने के लिए, समझाने के लिए as a model organism ECTOCARPUS का यूज किया जाता है। करेक्ट आंसर आपका बी। देखिए सबसे पॉइंट हमने बताया था, अलग से क्वेश्चन पूछ लिया गया, DIOECY is found in which of the following algae. फिर से एक बार देख लें, देखिए ये थैलस है, दो तरीके इसमें होता है, एक प्रोस्टेट होता है, इरेक्ट, ये दो एक इसकी ब्रांचेज हैं। ठीक है, अभी तक आपने देखा होगा कि इसकी जो प्लाइडी होती है वो एक ही होती है, तो एक्स होगी या टू एक्स होगी, हैप्लाइड या डिप्लाइड। बट यहाँ पे क्या होता है गाइस, एक ही थैलस, ठीक है, इस, इसमें ये वाला ब्रांच हैप्लाइड है और ये वाला ब्रांच डिप्लॉइड है। ये कंडीशन जो होती है आपकी कहलाती है DIOICY, और ये पाई जाती है स्पेशली ECTOCARPUS में। अब देखिए DIOICY मीन्स क्या होता है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में, separate sexes in the haploid phases of the life cycle, separate sexes in the diploid phases of life cycle, both none of the above. देखिए सेपरेट सेक्सेस इन हैप्लाइड, देखो ये हमने आपको एक यहाँ पर जब रिप्रोडक्शन आपको पढ़ाएंगे तो आपको एक स्टडी कराना पड़ेगी, उसमें हमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जब हम बात करेंगे तो इसमें जो गैमेटोफाइट है और जो स्पोरोफाइट है, ठीक है गाइज, तो आप देखेंगे कि जो गैमेटोफाइट बनेगा, गैमेटेंजिया और स्पोरेंजिया दो बनेंगे। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में आपके बनेंगे गैमीट और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में बनेंगे स्पोर। तो आप देखेंगे स्पोरेंजिया दो टाइप की बनेंगी, एक होंगी मोनोलिकुलर स्पोरेंजिया और एक बनेगी आपकी प्लूरिलोकुलर स्पोरेंजिया, और ये दोनों कहाँ बनेंगी आपके हैप्लॉइड स्ट्रक्चर गैमेटोफाइट पे। ठीक है गाइस, तो इसका मतलब क्या है कि दो डिफरेंट सेक्स कहाँ पे डेवलप हो रहे हैं, हैप्लॉइड फेज, और जिसे हमने क्या बोला है गैमेटोफाइट। ठीक है, ये ध्यान रखना है, गैमेटोफाइट एक ही होगा हैप्लॉइड, और इस पर दो टाइप के सेक्स बनेंगे, एक मेल वाले और एक फीमेल वाले। तो सेक्स, डिफरेंट सेक्सेस का डेवलपमेंट होना in haploid phase of the life cycle, it is called dioecy. वही बात है समझाने का एक दूसरा पॉइंट, जैसे आप देख सकते हैं गाइस इस तरीके से प्लांट जो होते हैं कि देखिए एक ही प्लांट है, एक प्लांट में मेल फीमेल दोनों, इसमें भी मेल फीमेल दोनों, ठीक है, ये क्या कहलाते हैं प्लांट विद हर्माफ्रोडाइट फ्लावर। दूसरा देखिए मोनोसियस में क्या होता है कि एक ही प्लांट का एक ब्रांच पे एक ही फ्लावर के अंदर ही दोनों चीज़ें थी, ठीक है। अब मोनोसियस में क्या हुआ कि फ्लावर अलग अलग हो गए, एक मेल फ्लावर और एक फीमेल फ्लावर, इस तरीके से एक मेल एक फीमेल। अब डायसिस प्लांट में क्या हुआ, ये देखिए दोनों डायसिस, इतना डायसिस है कि एक प्लांट पे केवल मेल और एक प्लांट पे केवल फीमेल, ये डायसिस कंडीशन हो गई।
ठीक है, तो DIOICY इस इन सब के अपोजिट की एक ही प्लांट के अंदर दो सेक्स डेवलप हो जाए, वो भी उसकी एक ही हैप्लॉइड फेज के अंदर, हैप्लॉइड वाली फेज के अंदर दो सेक्स का डेवलपमेंट होना DIOICY कहलाता है। और ये स्पेशल घटना जो होती है केवल ECTOCARPUS में पाई जाती है। अब देखिए एक नया क्वेश्चन है, बहुत सारा जेनेटिक्स में इसका रोल है एल्गी का। In which are the following algae used in the transfection. देखिए जैसे टर्म है ट्रांसफेक्शन, फेक्शन मतलब ट्रांसफर करना है ना, एक जगह, फेक्शन का मतलब होता है इंजेक्शन, जैसे होता है ना इंसर्ट करना, तो दोनों का मतलब हुआ ट्रांसफर करके किसी चीज़ को दूसरी चीज़ में इंसर्ट कर देना। मतलब पॉइंट के development method of introducing diverse molecule in the cell, कि किस तरीके से डिफरेंट डिफरेंट मालिक्यूल जो हमारी मर्जी के हम चाहें उन्हें हमारे इंटरेस्ट के हम दूसरे सेल में इंसर्ट कर दें, उनके डिफरेंट मोड्स, उनके डिफरेंट अप्रोचेस की how we can insert different molecules from outside to inside. इस तरीके की एक्टिविटी को जो स्टडी होती है उसे हम बोलते हैं ट्रांसफेक्शन। तो कह रहा है कौन सा एल्गी ट्रांसफेक्शन में यूज किया जाता है गाइस, तो आपका ECTOCARPUS को ट्रांसफेक्शन स्टडी में यूज किया जाता है। जैसे आप नीचे देख सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपने सुनी होंगी, मगर आपको सिंपल आपको बता दूं, जैसे आपने सुना होगा इलेक्ट्रोपोरेशन होता है, आपका लाइपो <laughs> लाइपोफिक्शन होता है, जैसे हमने देखा होगा जो बोटेक्स वाली मेथड आती है, जो स्किन वगैरह जो डल हो जाती है, बूढ़े लोग अपनी स्किन को फिर से न्यू यंग की तरह कराते हैं, तो उसमें लाइपोफिक्शन होते हैं, बाहर से हम कुछ चीज़ें इंजेक्ट करते हैं। इस तरीके से कैल्शियम फास्फेट मेथड भी होती है और एक वायरल मेथड भी होती है। तो डिफरेंट टाइप्स आपके ट्रांसफेक्शंस होते हैं। ये ये देख सकते हैं आप ट्रांसफेक्शन को मैंने कई सारे पिक्चर लगाए हैं, जैसे <clears throat> जब बायोटेक्नोलॉजी में हम क्या करते हैं, कैल्शियम फास्फेट ये आपका इस तरीके से कट करा, इसे इधर हटाया और ये बिल्कुल साफ़ करने के बाद ये वाला पॉइंट हमने अंदर किसी दूसरे सेल के अंदर इंसर्ट कर दिया थ्रू इलेक्ट्रोपोरेशन। ठीक है, इस तरीके से अलग अलग मेथड है, ये कैल्शियम फास्फेट के थ्रू और ये आर्टिफिशियल <clears throat> लाइपोसोम के थ्रू। न्यू क्वेश्चन देखते हैं, कैल्कोफ्लोर वाइट इज. देखिए ये क्वेश्चन बड़ा डिफरेंट टाइप के होते हैं, एग्जाम में आ जाते हैं कि अलग से इनका कोई रिलेशन नहीं होता, मगर यहाँ पे मैंने जो क्वेश्चन रखा है इसका कुछ ना कुछ रिलेशन इस एल्गी की रिसर्च में था। ठीक है, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को यहाँ पे रख दिया। It is very informative question, और ऐसे क्वेश्चन जब आते हैं तो हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं रह जाता कि हम तुक्का मारें, कोई हमारे पास नहीं, अगर पता है तो ये क्वेश्चन हमें दूसरों से <coughs> लीड करवा देते हैं। जैसे कैल्कोफ्लोर वाइट इज, जैसे आपने बहुत सुना होगा, रेड <coughs> यूसिन सुना होगा, मिथाइलिन ब्लू सुना होगा, ठीक है, इसी तरीके से आपने काल्कोफ्लोर वाइट का भी सुना होगा। तो काल्कोफ्लोर वाइट क्या है गाइस, एक डाई है और स्पेशली सेल वाल को जब हमें व्यू करना होता है तो हम इस डाई का यूज करते हैं। बहुत ही सिंपल सी बात है, वेरी इंफॉर्मेटिव पॉइंट है guys. Calcofluor white is a cell wall dye, मतलब जैसे क्रोमोसोम डाई होती है, साइटोप्लाज्म डाई होती है, इसी तरीके से calcofluor is a cell wall dye. आपको बस इतना ध्यान रखना है। और जैसा कि पिक्चर में आप देख रहे हैं किस तरीके से हमने सेल वाल को <clears throat> डाई करके इसकी अलग अलग पिक्चर, डिफरेंट कलर, अंदर कलर, ये सेल वाल हमें दिख रही है। ठीक है, इस तरीके से ये आता है लेबोरेटरी के लिए।
अब हम देखते हैं क्वेश्चन नंबर <clears throat> 15 में ECTOCARPUS गैमीट। देखिए ECTOCARPUS खुद में मॉडल ऑर्गेनिज्म बहुत सारी प्रोसेस को हैंडल करता है, बहुत सारी प्रोसेस को उसके थ्रू समझ सकते हैं। इसके अलावा ECTOCARPUS के जो गैमीट्स होते हैं, स्पोर्स भी बनते हैं वहाँ पे, जू स्पोर्स बनते हैं, बट हम यहाँ पे बात कर रहे हैं गैमीट्स की, स्पेशली सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में जो स्ट्रक्चर बनती है उसे गैमीट कहते हैं नॉर्मली, ठीक है गाइस। तो ECTOCARPUS gamete used as model farce, कुछ फिल इन द ब्लैंक्स है in response to light and sex pheromones. Pheromones guys जैसे कि हमारे हार्मोन्स होते हैं जो लिक्विड होते हैं, फेरोमोन्स हवा में मतलब फ्लो करते हैं, हवा में, हवा के थ्रू माइग्रेट करके अपना एक्शन करते हैं, उन्हें फेरोमोन्स बोलते हैं। By employing living imaging and high speed video cameras के थ्रू का यूज करके ECTOCARPUS की गैमीट कौन सी ऐसी प्रोसेस हैं उन्हें समझने के लिए as a model organism use किए जाते हैं, और उनकी एक्टिविटी को हम किससे रिव्यू करते हैं, हाई स्पीड के जो वीडियो कैमरा होते हैं उनके थ्रू। अब हमारा पॉइंट इसमें क्वेश्चन में ये पूछा है किस एस्पेक्ट को स्टडी करने के लिए ECTOCARPUS के gamete as a model organism act करते हैं, तो आपकी वो फ्लैजेला मूवमेंट या स्विमिंग बिहेवियर, बोथ या डी सेक्सुअल फ्यूजन प्रोसेस को गाइस। तो करेक्ट आंसर आपका आएगा जी यहाँ पे सी। दो एस्पेक्ट होते हैं जिन्हें स्टडी करने के लिए ECTOCARPUS gamete as a model organism use किया जाता है। पहला है फ्लैजेला की मूवमेंट कैसे करके होती है और दूसरा स्विमिंग बिहेवियर। डिफरेंट टाइप के जो ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके स्पोर्ट में स्विमिंग की टेंडेंसी पाई जाती है, कोई दो मिनट तैरता है, कोई दो घंटे तक स्विमिंग करता रहता है, उसके बाद फ्यूजन करता है। तो इस तरीके से स्विमिंग बिहेवियर और फ्लैजेला मूवमेंट की स्टडी करने के लिए ECTOCARPUS गैमीट को as a model organism use किया जाता है गाइस। अब हम इसके गैमीट देख लें गाइस, देख सकते हैं आप इस तरह के गैमीट्स होते हैं ECTOCARPUS में। देखिए लेटरल फ्लैजेला एक छोटा एक बड़ा, एक विप्लेस एक टेंसिल है, और ये कैसे हैं आपस में कुछ कुछ पियर शेप हैं जैसे कि आपके ग्रीन एल्गी में होते हैं, बट ग्रीन एल्गी में ऐसे फ्लैजेला होते हैं। यहाँ पे गाइस फ्लैजेला कैसे हैं, यहाँ फ्लैजेला लेटरल है इस तरीके से, और एक छोटा है और एक बड़ा है। यहाँ पे क्या होते हैं दोनों इक्वल होते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 16 में देखते हैं, in which are the following feature that makes ECTOCARPUS an interesting model for genetic and genomic approaches. फिर देखिए क्वेश्चन मॉडल के बारे में, क्योंकि क्वेश्चन सब एग्जाम में पूछे गए हैं, मैंने बहुत अच्छा कलेक्शन किया है। In which are the following feature that makes ECTOCARPUS an interesting model for genetic and genomic approaches. पहले बात आया, देखो इसमें क्वेश्चन क्या पूछ रहा है कि जेनेटिक एंड जीनोमिक अप्रोचेज में एज ए मॉडल इस तरीके जब हम किसी भी एस्पेक्ट की स्टडी करते हैं जेनेटिक और जेनेटिक जीनोमिक अप्रोच के थ्रू, तो हम चाहते हैं कि मॉडल ऑर्गन में ECTOCARPUS हो। ऐसा हम क्यों चाहते हैं, कौन सी ऐसी क्वालिटी ECTOCARPUS को that make it suitable model for genetic and genomic approaches. तो इसका स्मॉल साइज और दूसरा पॉइंट है कि इंटायर लाइफ साइकिल जो इसकी कंप्लीट होती है वो पेट्री डिश में लेबोरेटरी के अंदर कर सकते हैं, ये पता होना चाहिए, सही बात है गलत बात है, कर भी सकते हैं नहीं कर सकते हैं। तो इसमें जो पॉइंट दे रहा है कि ये वाला स्मॉल साइज है, सही बात है, और दूसरा इसका पेट्री डिश में लेबोरेटरी के अंदर इसकी लाइफ साइकिल को बहुत आसानी से हम कंप्लीट करा सकते हैं। तीसरा है कि इसकी जो फर्टिलिटी रेट है वो भी बहुत है और ग्रोथ बहुत तेज़ करता है, और इसका जो जेनेटिक क्रॉस होते हैं वो रिलेटिवली स्मॉल जीनोम की वजह से हम बहुत आसानी से कर लेते हैं, मतलब जो इसके जेनेटिक क्रॉसेस होते हैं बहुत ईजी होते हैं। क्यों, इसका जो साइज होता है, मतलब ये तो साइज है वो वाला, इसका बॉडी साइज मतलब थैलस का साइज, और ये जो साइज है इसके साथ है ये इसके जीनोम का साइज है जो केवल कितना होता है गाइस 200 मिलियन बेस पेयर एम है, M B B P, ध्यान रखना है, अभी क्वेश्चन आगे पूछा भी है मैंने। क्वेश्चन नंबर सेवन, तो इस तरीके से जो आंसर है गाइस वो है ई, सही है। ये सभी स्टेटमेंट, इसका टोटल स्मॉल साइज बहुत ही कम है, इसकी इंटायर लाइफ साइकिल को लेबोरेटरी में पेट्री डिश में कंप्लीट करा सकते हैं, इसकी जो फर्टिलिटी और रैपिड ग्रोथ की वजह से ऐसा इसे यूज़ करा जाता है। इसके अलावा इसमें जेनेटिक क्रॉस करना बहुत आसान है क्योंकि इसका जीनोम साइज बहुत छोटा है, बहुत आसानी से काउंट कर लेते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में अगर हम बात करें तो लाइफ साइकिल होती है ECTOCARPUS की, वो कंप्लीटेड होती है एक साल में, आठ महीने में, तीन मंथ में और तीन साल में गई। तो इसकी जो लाइफ साइकिल होती है वो कंप्लीट होती है क्वेश्चन नंबर सेवनटीन में। करेक्ट आंसर है आपका सी, ओनली थ्री मंथ, मतलब नाइन्टी डेज में हम इसकी लाइफ साइकिल को स्टडी कर सकते हैं। तो आसानी से लेबोरेटरी का काम है ये, तीन महीने में कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर एटीन में हम बात करते हैं short genome of the ECTOCARPus is. आप देखिए फिर क्वेश्चन भैया आगे जो आपने बताया, जो जीनोम होता है बहुत छोटा है क्योंकि जो क्रासेस होते हैं बहुत आसानी से स्टडी करे जाते हैं क्योंकि इसका जीनोम टू हंड्रेड मिलियन बेस पेयर का होता है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन में बात करते हैं, which one is common falling. फिर से क्वेश्चन आ गया, जो पहला क्वेश्चन था दूसरा वैसे ही आ गया, which one is common falling alga. हमने बताया ना कौन सा एल्गा जो है वो कॉमन फॉलिंग एल्गा। फॉलिंग मतलब जो बताया पूरी डेफिनेशन की, ऐसे जो ऑर्गेनिज्म जो किसी वाटर बॉडी से जो कि बॉटनी में इमर्स्ड हो, डूबी हो, उसकी बॉटम से अटैच हो जाए और एक थिक लेयर का फॉर्मेशन करें और इस तरीके से उस प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं उस ऑब्जेक्ट के लिए एंड सराउंडिंग के लिए। तो ऐसे ऑर्गेनिज्म को क्या बोलते हैं, फॉलिंग एल्गी। अब इसमें क्या होता है, specially fixation of algae both micro and micro and damage they cause. उसका जो जिस ऑर्गेनिज्म जिस ऑब्जेक्ट से ये अटैच होंगे उसका डैमेज भी काज करेंगे। तो ECTOCARPUS, बॉलबॉक्स, कारा, ओडोगोनियम। तो देखो यहाँ पे इंपॉर्टेंट क्या है, हम जनरल वे में बात करें, कॉमन फॉलिंग एल्गी की बात करें तो वो आपका आंसर होगा ECTOCARPUS. जबकि ब्राउन, ये तीनों आपके कैसे हैं गाइस, ये आपके ग्रीन एल्गी हैं और ग्रीन एल्गी भी काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉलिंग एल्गा, मगर कॉमन टर्म जब लगा हुआ है तब आपका आंसर होगा ECTOCARPUS. ये बात आपको ध्यान रखना है। Question number twenty and last question में बात करते हैं। अब इसमें देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैंने पूछ लिया है, द फॉलोइंग ऑर्गेनिज्म। ऐसे क्वेश्चन आ सकते हैं क्योंकि ये जो आपका ECTOCARPUS है ये फॉलोइंग ऑर्गेनिज्म। अब कंफ्यूज करने के लिए जो एल्गी होते हैं गाइस, टोटल प्लांट हमारे होते हैं algae, fungi, bryophyte, pteridophyte, gymnosperm, angiosperm, तो उसमें जो एल्गी है गाइस वो ऑलरेडी पूरा ग्रुप ही आपका फॉलोइंग ऑर्गेनिज्म में काउंट किया जाता है। इसके अलावा एनिमल में वर्नाकिल्स भी फॉलोइंग ऑर्गेनिज्म होते हैं, मसल्स भी आपके फॉलोइंग ऑर्गेनिज्म होते हैं और डी स्टेटमेंट इसलिए करेक्ट है यहाँ पे जो ऑप्शन है कि जो फॉलोइंग ऑर्गेनिज्म इज आर, तो algae, barnacle and mussels all of the above guys, correct answer आपका डी। ये सभी organism as a following organism का काम कर सकते हैं और एल्गी में सबसे इंपॉर्टेंट ग्रुप जो है वो आपका ग्रीन एल्गीज और ब्राउन एल्गीज एंड डायटम जो है फॉलोइंग ऑर्गेनिज्म का काम करते हैं गाइस। ठीक है, इस तरीके से आप देखते हैं किसी ऑब्जेक्ट से जो आपका उससे नीचे किस तरीके से अटैच है और एक अनवांटेड लेयर का फॉर्मेशन कर देगा। तो finally <clears throat> subscribe, like and share my YouTube channel Biology Village. Thank you very much guys.